Bigg boss O T T three को मिल गया है अपना विनर।
सना, आपको पता है इस घर का बड़ा अखबार कौन है?
बड़ा तो पता नहीं, छोटा जरूर पता है।
आइए करते हैं विनर sana makbul से कुछ खास बातचीत।
प्लीज। कबूल है सना को ट्रॉफी कबूल है।
पूरी टीवी इंडस्ट्री ने सपोर्ट किया आपको।
Thank you, thank you so much. बैठो।
सना, सना फाइनली आप जीत गई हैं, तो ये जीत का स्वाद कैसा लग रहा है इस वक्त?
I think day one से मेरा फोकस बहुत ही क्लियर था। लोगों ने बहुत चीज़ें बोली, घर वालों ने स्पेशली, एंड I think मैं बहुत ही फोकस थी और मैं बहुत ही डिटरमिन थी कि मैं यहाँ क्यों आई हूँ, and I think determination is your key.
Sana, Ranveer sir और आपका झगड़ा हम आए दिन देखते थे बिग बॉस में, तो आप क्या कहना चाहोगे? क्योंकि बाहर लोगों का ये कहना है कि सना ऑब्वियसली आप जूनियर और सीनियर से इस तरह से आपका बात करना ये सही नहीं था, ऐसा लोगों का मानना है।
सी, ये मैं भी बोलती हूँ कि अगर कोई बड़ा हो तो छोटा उसे कभी बदतमीज़ी से बात ना करे, बट अगर बड़े को ही तमीज़ नहीं हो बात करने की, लहजा नहीं हो उनका सही, तो आप, I am sorry, but अगर कोई आपसे एकदम स्नूटी वे में बात करे ना तो it's not right, मुझे ऐसा लगता है। एंड I think Ranveer जी से मैंने हमेशा रणवीर जी करके बोला है। मैंने अपना आपा अगर खोया है क्योंकि उन्होंने हमेशा मुझसे डिसरिस्पेक्टफुली बात की है। अगर आप मुझे और कृतिका को कंपेयर करोगे, उन्होंने हमेशा कृतिका को एक सॉफ्टर वे में बोला है और हमेशा when I have ever spoken to him, उन्होंने हमेशा मुझे ऐसे ऐसे हाँ क्या। So I think it's always a give and take.
तो क्या आप आगे रिश्ता रखेंगी रणवीर जी से?
अब रिश्ते की तो मतलब I don't know, for me it's like E C G में एक स्ट्रेट लाइन होती है, तो I think मेरा और उनका रिश्ता सिर्फ ऐसे स्ट्रेट है।
सना, दीवा सना के नाम से आप जानी जाती है, लेकिन आज के बाद से क्या जिद्दी सना के नाम से भी जानी जाऊंगी?
मैं ज़िद्दी हूँ और मैं डीवा हूँ।
सना, आपको बाहर बहुत सारे लोगों ने फेक कहा, सेल्फ ऑब्सेस्ड कहा, सेल्फ सेंटर्ड कहा, what you have to say about that?
मैं इतना ही बोलूँगी दैट मुझ में I think सब में वो चाह होती है सेल्फ लव की, बस इतना डिफरेंस है कि कोई कोई लोग बोल नहीं पाते और मैंने सिर्फ उस चीज़ को बोला है। I yes I do love myself and इसमें कोई बुराई नहीं है।
Sir, पूरे सीजन की अगर मैं बात करूँ, आप कभी टूटी नहीं। जब आपके दो दोस्त बाहर गए तभी आप इतनी इमोशनल हर्ट हो गई, क्यों? मतलब इतना ऐसा अटैचमेंट, आपने naezy के साथ बात करते हुए एक बात कही थी कि मैं इमोशनली किसी के साथ अटैच नहीं होना चाहती हूँ क्योंकि मैं टूट जाऊंगी। आपको वही हमने टूटता हुआ देखा जब आपके दो दोस्त बाहर निकले।
I think मैं ना रिश्ते जल्दी बनाती नहीं हूँ, एंड अगर आप मेरी जर्नी देखोगे ना तो एज I said मेरा फोकस बहुत क्लियर था। मुझे लगता है कोई रियलिटी शो में रिश्ते नहीं बनते, बट यहाँ पे मैंने दोस्त बनाए हैं एंड I think वो दोस्त को मैं ज़िंदगी भर रखूँगी। रही बात विशाल और लवकेश और शिवानी की जाने की, तो I think दो नहीं मैं बोलूँगी तीन दोस्त जब गए थे तब मेरा दिल टूटा था। अगर आप देखोगे गेम के एंड पड़ाव पे ना पूरा घर मेरे अगेंस्ट हो गया था। They they don't like me, I don't know for what reason, but they never liked me. And I think जब मेरे दोस्त जा रहे थे तो कई हद तक मुझे अकेलापन लग रहा था कि यार ये जा रहे हैं यार, शिट शिट। बट जाते जाते विशाल ने मुझे एक बहुत अच्छी बात कही थी कि मकबूल में इतना दम है कि अगर पूरा घर एक तरफ हो जाए वो लड़की फिर भी अकेली खड़ी रहेगी। And I think I live up to that. Yes.
Did you expected top two में naezy आपके साथ होंगे?
Sana, आपका और naezy का
अब एक एपिसोड में मुनव्वर आए थे और मुनव्वर ने मुझसे पूछा था कि सना टॉप थ्री में तुम किसको देखती हो, तो मैं अगर जर्नी इवैल्यूएट करूँ तो मैंने रणवीर जी का नाम लिया था, मैंने naezy का नाम लिया था और थर्ड मैंने अपना नाम लिया था। और मैंने कहा था कि naezy को मैं चाहती हूँ वो एज अ विनर बने, क्योंकि वो वो लड़का दिल से बहुत साफ़ है, बहुत नेक है, उसने कभी किसी की बुराई you know कभी किसी का बुरा नहीं चाहा। एंड uh, रही बात मेरा और naezy का एक रिलेशनशिप, मेरे लिए वो बंदा बहुत स्पेशल है। So
ranvir shorey ने आपके और विशाल के रिलेशनशिप की भी बात की थी, what you have to say on?
I think dogs do bark, so let him bark.
Sana, आप अगर विनर बनी है तो ऑडियंस के प्यार की वजह से बनी है और वोट की वजह से बनी है, पर कहीं ना कहीं लव और विशाल जिस तरह से घर से बाहर निकले और घर वालों की वजह से, ये लोग कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं अनफेयर हो गया।
Yes yes.
अगर वोटिंग के दौरान होते तो वो भी टॉप फाइव में होते। क्या आप ये मानती हो?
मैं एक बात आप सबसे ये चीज़ ज़रूर बोलना चाहूँगी, येस कहीं हद तक मुझे भी ऐसा लगा कि uh, क्योंकि ना हम घर के वो चार बदमाश बच्चे थे, मैं, शिवानी, लवकेश, विशाल, सॉरी मैं, शिवानी, लवकेश, विशाल, हम चार वो बदमाश बच्चे बाकी घर वालों के लिए थे कि you know ये थोड़े एक अपनी चौकड़ी बोलते थे कि ये लोग you know nobody liked us. So और अगर देखा जाए तो ग्रुप्स में, दोनों ग्रुप्स में घर बट गया था, एक तरफ सात जन थे तो एक तरफ चार जन थे, एक तरफ छः जन थे तो दूसरी तरफ चार जन थे, तो पल्ला उधर बहुत भारी था। एंड I think उस रीज़न से uh, मेरे जो दो दोस्त थे वो बाहर निकले।
उस टॉप फाइव में होना कौन डिजर्विंग नहीं था?
मेरे लिए साई केतन और Kritika Malik was not deserving.
Specific reason?
Specific reason, अगर आप साई की जर्नी की बात करो तो साई पूरा सीज़न कुछ कर ही नहीं पाया है। अगर उसने बोला है कि लवकेश उसने पूरे सीज़न यही बोलता आया है कि मकबूल डिज़र्व नहीं करती। I don't know why he felt that, but उसका ओपिनियन है, it's okay. But मेरे ओपिनियन में साई मुझे लगता था कि स्टार्टिंग uh, से वो कुछ कर नहीं रहा था, सेकेंड हाफ में उसने रणवीर जी और अरमान जी की पूंछ पकड़ के वो गेम में आगे बढ़ता गया। सो, साई केतन मेरे लिए डिजर्विंग नहीं थे। uh, कृतिका की बात करूँगी तो अगेन I will say कि uh, कृतिका भी गेम में मुझे दिखी नहीं, वो अरमान के पीछे पीछे ही थी एंड I think वो उनके लिए काम कर गया and she never got nominate, मतलब नॉमिनेशन में वो कभी आई भी नहीं एंड uh, जहाँ जहाँ उनके पति थे वहाँ वहाँ वो थी, तो I think safe play कर गई।
वही कहना कहना ये भी है कि you know naezy ने भी कुछ नहीं किया, लेकिन फिर भी वो टॉप टू में what you have.
Last question please.
मैं एक चीज़ ज़रूर naezy के बारे में, I am really sorry but Naezy का दिल बहुत साफ है, दिल का सच्चा है और ये हमेशा मुझे ऐसा लगता है कि जो दिल से सच्चे होते हैं ना वो डिज़र्व करते हैं। तो अगर आप मेरी भी बात करो, मैं भी, लोगों ने मुझे बहुत बोला, सेल्फिश बोला, मीन बोला, अपॉर्चुनिस्ट बोला, एरोगेंट बोला, बट मेरे लिए मेरा डिटर्मिनेशन बहुत स्ट्रेट था, मेरा फोकस बहुत स्ट्रेट था और मैं रियल लाइफ में ऐसी हूँ। मैंने कभी किसी का बुरा नहीं चाहा, ना गेम में ना जनरली। मैंने हमेशा लोगों के लिए अच्छा ही बोला। अगर जो मुझे गलत लगे हैं मैंने उनके लिए गलत बोला है, जो सही लगे मैंने उनके लिए सही भी बोला है। हालांकि मैं साई केतन को कभी पसंद नहीं करती, बट अगर वो अपनी ड्यूटीज़ उसने बराबर की है तो I have appreciated him also, though I don't like him but I have appreciated him also. So I think
Last question.
Sana Sana आप
Sana Sana जो विशाल को थप्पड़ मारा गया तो आपको क्या लगता है, क्या सही किया अरमान ने, क्या आपको क्या लगता है?
अगर गेम की बात करें तो गेम में आ, किसी पे हाथ उठाना is not valid, but situation को ध्यान में रखें क्योंकि हमें नहीं पता वो सिचुएशन क्या थी और किस कॉन्टेक्स्ट में बोली गई थी। हमें एक क्लिप वीकेंड के बारे में पायल आई और कुछ बोल के गई तो हम we started judging on that perspective. But मैं एक चीज़ ये ज़रूर बोलना चाहूँगी, हम औरत में ना एक इंस्टिंक्ट होता है, किसी के टच से हमको समझ में आता है उसकी नीयत में खोट है कि नहीं है। तो I think विशाल के लिए मैं यही बोलूँगी कि see he is my friend but he never had that intention for her. It उसके मतलब वो पोर्ट्रे क्या वो पोर्ट्रे क्या करा गया है I have no idea, मैंने वो देखा नहीं है। बट uh, मुझे जैसे मैं भी एक लड़की हूँ, अगर मेरे लिए भी कोई ये शब्द बोले जाएंगे कि you know कुछ ऐसा बोला जाएगा तो मुझे भी बुरा लगेगा। और कई हद तक मैंने अपने फ्रेंड को बोला भी था, मैंने कहा मैं एक लड़की हूँ, I could relate to this Vishal, it is not right. But जब चीज़ें स्लोली स्लोली क्लियर होती गई तब I think एक होता है ना कि जैसे मैंने बोला एक औरत को इंस्टिंक्ट होता है, किसी के टच से पता चलता है कि वो गलत है या वो सही है। एंड I think विशाल ने डे वन से कृतिका को एक चीज़ बोली है कि भाभी आप बहुत क्यूट हो, भाभी आप बहुत सुंदर दिखती हो। उसने डे वन से बहुत वोकली उस चीज़ को बोला भी है, ऐसा नहीं है कि उसने नहीं बोला है। तो uh, उस सिचुएशन को you know वो क्योंकि हमें पता नहीं था और दीपक जी ने बोला कि वो जो स्टोरी हमारे को दिखाई गई थी या बताई गई थी हमने उस पर जज किया, तो उनका वो जो हाथ उठना था, अगर बाहरी दुनिया में ऐसा कोई हमको छेड़ता है या कोई कुछ करता है तो it's a natural instinct, but game में I feel it's not right. But हम सब ने उस चीज़ को अग्री किया कि शायद इसे स्पेशल केस करके हम उसे नज़रअंदाज कर दें।
अरमान
Last question, last question.
बड़े दावा करते हुए बहुत बड़े बता रहे थे कि उन्होंने ट्वेल्व इयर्स ओल्ड लड़की के साथ रेप किया है।
हो गया। अच्छा, एक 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 करके।
सना, सना, कुछ लोग कुछ लोग चाहते थे कि आप आप जीते, बट
सना, सना।
अरे एक
कुछ लोग चाहते थे कि आप नहीं जीते। कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि अंधों के बीच में काना राजा हो गया, क्या कहना चाहेंगे?
वेल I think उन सबको मुंह में <laughs> चुप्पी मिल गई होगी, क्योंकि जो काना था वो तो ट्रॉफी लेके निकल ही गया।
Sana, Sana, let's go. Thank you, thank you.
Sana, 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 आपसे एक सवाल।
एक चलो।
सना, सना एक सवाल है, सना एक सवाल है, बैठिए ना आप।
जल्दी बोल, जल्दी बोल, बोल जल्दी बोल, एक एक
मैं ये पूछ रहा हूँ कि जो एक सवाल आपको आपने अरमान से आपने एक सवाल पूछा था कि अगर पायल भी लेकर आती तो वो सवाल काफी वायरल हुआ है, उस पर आप क्या कहना चाहेंगे? और अरमान के ऊपर एक रेप अक्यूज किया है उसके ऊपर।
See, I don't know his personal life. Show से पहले मैं उसे कभी नहीं जानती थी, ना मैंने उन्हें कभी देखा। एंड एक और चीज़, मैं उन्होंने मेरे बारे में, मुझे मीडिया राउंड में पता चला था कि उन्होंने बोला था कि ये अपना डूबता करियर बचाने आई है। तो मैं इस चीज़ पे ज़रूर एक चीज़ बोलना चाहूँगी कि डूबता करियर का तो मुझे पता नहीं, लेकिन हाँ मैं यहाँ से अपना करियर ज़रूर बना के जा रही हूँ। तो उनके लिए मैं उन्हें ये जवाब देना चाहूँगी कि सर अगर आपका करियर बना बनाया था तो आप इस शो में आए क्यों? फर्स्ट ऑफ ऑल आप भी तो अपना करियर बनाने आए हैं ना। तो उनको ये चीज़ ज़रूर बोलना चाहूँगी। और उन्होंने एक और चीज़ बोली थी जो मुझे मीडिया राउंड में पता चली कि विशाल और इन जैसों को तो मैं काम पे रखता हूँ। तो सर प्लीज़ काम पे रखिए, लooking for work.
एक एक आखिरी सवाल, Ranveer sir क्या Arrogant personality है?
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Yes.
Wait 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 ma'am ma'am Ranveer sir क्या एरोगेंट पर्सनालिटी है?
Arrogant का तो पता नहीं, बट उनका बिहेवियर बहुत ही स्नूटी और
एरोगेंट है? Thank you.